हेलो डियर फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल net jrf adda में। फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, जैसा कि अभी कुछ दिन पहले इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में पीएचडी के लिए फार्मा ऑनलाइन चल रहा था, उसके बाद दिल्ली यूनिवर्सिटी, जेएनयू, बीएचयू और फिर इग्नू पीएचडी के बारे में भी हमने बात की, पर आज हम बात करने वाले हैं CENTRAL UNIVERSITY OF PUNJAB friends, और जहाँ से पीएचडी एडमिशन के लिए नोटिफिकेशन आई है और ये नोटिफिकेशन 21 दिसंबर को इशू की गई है। और फ्रेंड्स, यहाँ से एक, एक अच्छी बात यह है कि फ्रेंड्स, आप PhD program regular and part time दोनों बेस पर कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, इस एप्लीकेशन फॉर्म के लिए जो ऑनलाइन पोर्टल ओपन की गई है वो 21 दिसंबर को की गई है और लास्ट डेट है 8 जनवरी 2024 तक। और फ्रेंड्स, एक बात और बता दें कि इसमें एडवर्टाइजमेंट में सिर्फ इतना दिया है और जो डिटेल सारी दी है वो इसके प्रोस्पेक्टस में दी गई है। तो चलिए हम इसके प्रोस्पेक्टस को देखते हैं। और फ्रेंड्स, बता दें कि जो ये CENTRAL UNIVERSITY OF PUNJAB है, जो इसकी 100 रैंक की एन आई आर एफ रैंकिंग है फ्रेंड्स, तो उसमें जो इसको ग्रेड मिला है वो ए प्लस ग्रेड मिला है। और इसके नीचे जब हम जाएंगे तो बात करें इसके डिपार्टमेंट के बारे में, तो फ्रेंड्स चलिए देखते हैं। जैसे कि केमिस्ट्री है तो केमिस्ट्री प्रोग्राम में जो 10 सीट्स है और बायोफार्मेटिक्स में 6 सीट है, थियोरेटिकल एंड कंप्यूटेशनल केमिस्ट्री में 2 सीट्स है। और बात करें तो जैसे कि मैथमेटिक्स में 1 सीट है, स्टैटिस्टिक्स में 2 सीट है, फिजिक्स में 10 सीट है, बॉटनी में 3 सीट है, जूलॉजी में 6 सीट है और फ्रेंड्स बायोकेमिस्ट्री में 5 सीट है, माइक्रोबायोलॉजी में 11 सीट है, एग्री बिजनेस में 3 सीट है, फूड साइंस एंड टेक्नोलॉजी में 2 सीट्स है। और इसके अलावा फ्रेंड्स फिजिकल एजुकेशन में 3 सीट है, कंप्यूटर साइंस एंड टेक्नोलॉजी में 6 सीट है। और भी जो डिपार्टमेंट हैं जैसे कि इन्वायरमेंटल साइंसेज में 2 सीट्स हैं और जियोलॉजी में फ्रेंड्स 12 सीट हैं, जियोग्राफी में 2 सीट्स हैं, ह्यूमन जेनेटिक्स में 3 सीट हैं, मॉलिक्यूलर मेडिसिन में 5 सीट हैं और मेडिसिन केमिस्ट्री में 7 सीट हैं। और हैं फ्रेंड्स फार्माकोलॉजी में 6 सीट हैं, लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस में 1 सीट है। और इसके अलावा friends mass communication and media studies में 2 सीट हैं, पॉलिटिकल साइंस में 1 सीट है, इंग्लिश में 3 सीट हैं और जैसा कि हिंदी में 2 सीट हैं, पंजाबी में 3 सीट हैं, परफॉर्मिंग आर्ट थिएटिंग ड्रामा में टू सीट हैं और इसके अलावा म्यूजिक में फोर सीट हैं, लॉ में वन सीट है, कॉमर्स में फोर सीट हैं। और इसके अलावा फ्रेंड्स जैसा कि इकोनॉमिक्स में वन सीट है, हिस्ट्री में टू सीट है, सोशियोलॉजी में थ्री सीट है, साइकोलॉजी में टेन सीट है। तो फ्रेंड्स इस तरह जो टोटल सीट रहने वाली है सारे डिपार्टमेंट की one hundred forty nine seat है। तो फ्रेंड्स इसकी जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है तो फ्रेंड्स वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपका मास्टर डिग्री विथ 55 परसेंटेज होना चाहिए। और फ्रेंड्स यदि इसमें यूजीसी रेगुलेशन 2018 को फॉलो किया जाएगा तो फ्रेंड्स उसमें जो अदर कैटेगरी लाइक that की एससी, एसटी या पीडब्ल्यू हैं तो उनको फाइव परसेंट की रिलैक्सेशन मिलेगी। और फ्रेंड्स जो कैंडिडेट्स नेट क्वालिफाइड हैं या फिर पीएचडी होल्डर्स हैं तो उनके लिए भी ये एलिजिबल है, वो इस फॉर्म को फिल कर, कर सकते हैं। और इसके अलावा फ्रेंड्स बता दें जो अप्लीकेंट्स इसके अलावा किसी एक्सटर्नल फंडिंग एजेंसी में फेलोशिप पर हैं तो वो भी इसके लिए यदि फॉर्म फिल करने पर फुल नहीं हुई तो इन्हें भी इसके लिए चुना जाएगा। और नीचे आते हैं तो फ्रेंड्स हम देखते हैं कि जो इवैल्यूएशन ऑफ परफॉर्मेंस है तो किस पर आपका इवैल्यूएशन होगा, तो जो J R F holder candidates हैं फ्रेंड्स उनकी जो सेवेंटी मार्क्स ही होगी वो फिक्स बजट जे आर एफ होगी और जो इंटरव्यू होगी वो थर्टी मार्क्स की होगी। और जिन कैंडिडेट ने जे आर एफ क्वालिफाइड नहीं किया है यानी कि वो केवल नेट क्वालिफाइड हैं, जैसे कि U G C NET, C S I R NET, A S R B NET, GATE, G PAT, D B T या वेट, जे ई एस टी क्वालिफाइड हैं तो फ्रेंड्स उनको अदर परफॉर्मेंस देखना है, जैसे कि इनका फिफ्टी मार्क्स है फिक्स बजट का और परसेंटेज जो marks obtain in master degree program में किए हैं उनमें से ट्वेंटी मार्क्स जोड़ा जाएगा और इसमें से जो इंटरव्यू होगा फ्रेंड्स वो थर्टी मार्क्स का होगा। और इसके अलावा जो फ्रेंड्स केवल मास्टर डिग्री क्वालिफाइड हैं उन्होंने कोई एंट्रेंस एग्जाम को क्वालिफाइड नहीं किया है तो फ्रेंड्स वो सेवेंटी बजट का जो मार्क बनेगा उनका सेवेंटी मार्क का वो बनेगा, उनका यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट देना पड़ेगा और जो थर्टी मार्क्स का होगा उनका इंटरव्यू के माध्यम से होगा। और इसके अलावा जो बात करें फ्रेंड्स कि how to apply, तो अप्लाई करने के लिए फ्रेंड्स जो CENTRAL UNIVERSITY ऑफ पंजाब के इस वेबसाइट पर जा कर के, इस लिंक पर जा कर के इसको ओपन करके आप यहाँ से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं फ्रेंड्स। और इसको अप्लाई करने के लिए केवल ऑनलाइन ही है। और इसके अलावा फ्रेंड्स जो इम्पोर्टेंट डेट्स है, जैसे कि इसकी जो इशू डेट की गई है वो बीस दिसंबर को, ओपनिंग जो पोर्टल हुआ है तो वो इक्कीस दिसंबर को हुआ। लास्ट डेट फॉर्म फिलिंग की वो है आठ जनवरी तक two thousand twenty four तक। और एंट्रेंस टेस्ट होगा वो फ्रेंड्स होगा 24 जनवरी को और जो डेट ऑफ इंटरव्यू होगा वो 25 जनवरी को होगा और जो रिजल्ट डिक्लेरेशन होगा तो उसको बाद में नोटिफाइड किया जाएगा और जो कमेंसमेंट ऑफ कोर्स वर्क का होगा तो वो भी बाद में नोटिफाइड किया जाएगा और जो लास्ट डेट ऑफ एडमिशन रजिस्ट्रेशन वो भी बाद में नोटिफाइड किया जाएगा। और फ्रेंड्स जो इसकी एप्लीकेशन चार्ज हैं तो जैसे कि जनरल ओबीसी कैंडिडेट्स का है one thousand, S C S T candidates हैं तो उनका है फाइव हंड्रेड और पीडब्ल्यू कैंडिडेट्स हैं तो उनकी कोई चार्ज नहीं। तो फ्रेंड्स ये तो थी आज की इतनी सी जानकारी। तो फ्रेंड्स यदि आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो इसको ज़रूर अप्लाई कीजिए, क्योंकि इसमें काफ़ी सारी सीटें हैं और डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स से भी सीटें हैं। तो फ्रेंड्स यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए। और फ्रेंड्स हमारे हर वीडियो की notification पाने के लिए आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कीजिए, जिसका लिंक इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। Thank you.